नमस्कार ट्रेनीज, मैं अनुराग सक्सेना आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं इंस्ट्रक्टर कम्युनिटी की खास पेशकश ENGINEERING DRAWING अभिधान सीरीज में। तो ट्रेनीज, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग Heptagon बनाना सीखेंगे semicircle method से। Semicircle method से आप हेक्सागन भी बना सकते हैं, Heptagon भी बना सकते हैं, बस आपको एक माइन्यूट सा चेंज करना होता है विधि में। वो चेंज क्या करना है वो हम आपको विधि के बीच में ही जहां पे जो छोटा सा चेंज होता है वो वहीं पे बता देंगे, ठीक है। तो अगर आपको Heptagon बनाना है, जिसको हिंदी में आप सप्तभुज बोलते हैं, ठीक है, अर्धवृत्त विधि से, semicircle method से, तो देखिए मान लीजिए आपको इस तरह से क्वेश्चन दिया गया है, draw a regular heptagon of side 40 mm by semicircle method. तो देखिए आपने क्या करना है, जितनी भी आपकी साइड की लंबाई है, जैसे अभी हमको 40 mm दी गई है, तो आप 40 mm की एक लाइन ले लेंगे, ठीक है। जितनी भी साइड की आपको लेनी है 40 mm है जैसे अभी, तो हम क्या कर रहे हैं 40 mm की हमने एक लाइन ले ली, ठीक है। इस लाइन को जो आपकी इच्छा है वो आप कह सकते हैं, मैं इस लाइन को ए बी कहूंगा। उसके बाद देखिए आपने क्या करना है, अपना प्रकार लेना है और ए को ए में इस तरह से एक सेंटर का लीजिए, दूसरा बी पे लीजिए, ठीक है, और इस तरह से एक ए बी का रेडियस लेते हुए एक इस तरह से semicircle बनाएंगे, इसलिए इस विधि का नाम semicircle method है। अब हमने क्या करना है, ये जो हमारी लाइन ए बी है इसको हम एक्सटेंड करेंगे, इसको हम एक्सटेंड करेंगे, ठीक है, जिससे हमारे semicircle को काटे। तो ये जो semicircle है इसको काटेगा सी पॉइंट पे, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद हमने क्या करना है, ये जो हमारा semicircle है इसको हम सात बराबर भागों में विभाजित करेंगे। देखिए अगर आपको यहाँ पे हेक्सागन बनाना होता तो आप इसी semicircle को पांच बराबर भागों में, सॉरी, अगर आपको यहाँ पे हेक्सागन बनाना होता जिसकी छह भुजाएं होती हैं तो आप इसको छह बराबर भागों में बांटते। अभी आपको Heptagon बनाना है जिसकी सात भुजाएं होती हैं, ठीक है, तो हम इसको सात बराबर भागों में डिवाइड करेंगे। अब देखिए इसको सात बराबर भागों में कैसे डिवाइड करना है, उसके लिए आपको पता होगा कि semicircle का ये जो एंगल होता है अंदर का कितना होता है, 180 डिग्री होता है। जो पूरा सर्कल होता है उसका कितना होता है, 360 होता है, ठीक है, इसलिए semicircle का 180। तो इसको सात से डिवाइड देंगे तो इसको सॉल्व करेंगे आप तो ये 25.7 आएगा, ठीक है। तो अब अब देखिए उसके बाद हम क्या करेंगे, 25.7 अपना जो आपके प्रोटेक्टर है, चांदा है, उससे मेजर करेंगे, ठीक है। अब देखिए ये 20 है, 20 और 30 के बीच में 25 की लाइन होगी, ठीक है। 25 के बाद ये वाला जो पॉइंट है 26 है, तो 25.7 का होगा, 25 और 26 के बीच में आ गई होगा। तो आप ऐसी अप्रोक्स लेके 25.7 मेजर कर लेंगे।
कोई भी आप नॉर्मल जो आपके पास चांदा है उससे ये प्रक्रिया कर सकते हैं। मैं सेट स्क्वायर में लगे चांदे का प्रयोग कर रहा हूँ, ठीक है। तो हमने यहाँ पे 25.7 अप्रॉक्स ले लिया है। उसके बाद हमने क्या करना है, इस तरह से इसको यहाँ पे आप एक पॉइंट लगा लेंगे, ठीक है। इसके वहां पे हेल्प लेके इस तरह से एक पॉइंट लगा लेंगे। फिर आप अपना प्रकार का यूज करते हुए इस तरह से इस डिस्टेंस को अपने प्रकार में भर लेंगे, ठीक है। ये फर्स्ट पॉइंट हो गया। फिर इस तरह से आप आगे भी चाप्स लगाएंगे, आगे भी इसमें आपने आर्क्स लगानी है ये, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है, ये जो हमारे पॉइंट्स थे जो हमने आर्क्स लगाई है इन पे आप one two three four five six लिख लीजिए, ठीक है। तो इस तरह से जो हमारा Semicircle है सात बराबर भागों में बढ़ चुका है। फिर आपने क्या करना है कि जो हमारा पॉइंट नंबर ए है इससे पॉइंट नंबर टू को मिला देना है, ठीक हो गया। उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारी लाइन ए बी है इसको हम समद्विभाजित करेंगे। समद्विभाजित करना मतलब परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करना, जिसका मतलब है इसको हम दो बराबर भागों में बांट देंगे। उसके लिए हम क्या करते हैं, अपने प्रकार को आधी से ज्यादा दूरी हम खोलेंगे, ठीक है, और इस तरह से हम आर्क्स लगाएंगे, ठीक है, बिना रेडियस चेंज करे दूसरे पॉइंट से इस तरह से, ठीक है, और इन लाइंस को आपस में जोड़ देंगे इस तरह से। यहां से इंटरसेक्शन पॉइंट होगा, यहां से आप इसे जोड़ दीजिए। उसके बाद सेम प्रोसेस आप क्या करेंगे, ए टू लाइन के लिए अप्लाई करेंगे, ठीक है। आधी से ज्यादा दूरी खोली, इस तरह से यहाँ पे आर्क लगाई और इस तरह से यहाँ पे आर्क लगाई, ठीक है। और जो आर्क्स आपने लगाई थी बिना रेडियस चेंज करे उसको ए टू वाले से सेकंड पॉइंट से क्रॉस कर दिया, ठीक है। फिर इसको आप इस तरह से मिला लीजिए, ठीक है। ये लाइंस जहां पे भी इंटरसेक्ट करेंगी वो होगा आपका पॉइंट नंबर ओ। इस पॉइंट से आप जो भी सर्कल बनाएंगे, ठीक है, इस पॉइंट से जो भी आप सर्कल बनाएंगे वो आपके जो पॉइंट नंबर ए, बी और टू है तीनों से पास होगा। तो आप ओ बी की रेडियस लेके या ओ ए की रेडियस लेके एक सर्कल बनाएंगे तो वो तीनों से पास होगा, ठीक है। ओ बी की रेडियस ले लीजिए और एक इस तरह से सर्कल बना दीजिए ये, ठीक है, ये एक सर्कल बन जाएगा। ये देखिए। उसके बाद हमने क्या करना है, ये देखिए जो ए बी है हमारा, ये हमारी पहली भुजा है सप्तभुज की, ए बी हमारी पहली भुजा है सप्तभुज की, ठीक है। जो हमारी ए टू है ये सेकंड भुजा है सप्तभुज की। अब देखिए ये हमारी तीसरी भुजा हो गई। आधी भुजाएं आप इधर से लें, आधी भुजाएं आपकी इधर इधर से लें, जिनका हाथ थोड़ा इनएक्यूरेट चलता है उससे आपका जो एरर है बीच में ही आ जाता है।
ठीक है, बाकी फिर ये जो चाप्स हैं आपकी, जो आपकी आर्क्स हैं, इनको आप इस तरह से मिला देंगे। स्केल की मदद से आप इन्हें मिला लीजिए। इसमें थोड़ा डार्क पेंसिल का यूज करेंगे क्योंकि हमारा मेन फिगर है पेंटागन। ठीक है, इस तरह से जो भी आर्क्स हैं इनको हम मिला देंगे। ठीक हो गया ये, तो हमारा Heptagon इस तरह से तैयार हो गया है। ठीक है, ये हमारा Heptagon तैयार हो गया है। इसी तरह के और भी वीडियोस हमने अपने चैनल में अपलोड किए हुए हैं, आप हमारी ENGINEERING DRAWING playlist को विजिट कर सकते हैं। अ, अगर आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।